अध्याय पांच अपने लिये भी पाप बली चड़ाया करें और ये आदर का पत कोई अपने आप से नहीं लेता जब तक कि हारून की नाई परमेश्र की ओर से ठहराया न जाये वैसे ही मसी ने भी महायजक बनने की बढ़ाई अपने आप से नहीं ली पर उसको उसी ने दी जिसने उसे कहा था कि तू मेरा पुत्र है आज मैं ही ने तुझे जन्वाया है वो दूसरी जगा में भी कहता है तू मने किस दख भी दिती पर सदा के लिए याजक है उसने अपनी दे में रहने के दिनों में उचे शब से पुकार पुकार कर और आशु बहा बहा कर उससे जो उसको मिर्तियू से बचा सकता था प्रातनाएं और बिंती की और भक्ती के कारण उसकी सुनी गई और पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठा कर आग्या माननी सीखी और सिद्ध बन कर अपने सब आग्या मानने वालों के लिए सदाकाल के उदार का कारण हो गया और उसे परमेश्योर की ओर से मल्की सिदिक की रिती पर महायजक का पद मिला इसके विशें हमें बहुत सी बाते कहनी है जिनका समझाना भी कठिन है इसलिए कि तुम उचा सुनने लगे हो समय के विचार से तो तुम्हें गुरू हो जाना चाहिए था तो भी क्या ये आवशक है कि कोई तुम्हें परमेश्योर के वचनों की आदी शिक्षा फिर से सिखाए और ऐसे हो गए हो कि तुम्हें अन के बदले अब तक दूद ही चाहिए दूद पीने वाले बच्चे को तो धरम के वचन की पैचान नहीं होती क्योंकि वो बालक है अन सियानों के लिए है जिनके ग्यानेंद्रिये अभ्यास करते करते भले पुरे में भेद करने के लिए पक्के हो गए हैं झाल